प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपके लिए class tenth English first flight, जिसमें प्रोज और पोइट्री दोनों सेक्शन आते हैं, सत्र 2021-22 के लिए न्यू सिलेबस में पोइट्री सेक्शन की पोएम एनिमल्स लेकर आया हूँ। यह पोएम यानी एनिमल्स, जानवर या पशु, इसको कंपोज किया है वाल्ट वाइटमैन ने। इस कविता में आने वाले महत्वपूर्ण ग्लोसरीज यानी मीनिंग, जिनका इंग्लिश मीनिंग और हिंदी मीनिंग मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ। ये बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत अधिक उपयोगी सिद्ध होंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला मीनिंग है turn, T U R N. इसका इंग्लिश मीनिंग है नॉन लाइनर फ़िज़िकल मूवमेंट। इसका हिंदी अर्थ है घूमना। नेक्स्ट मीनिंग है placid, P L A C I D. इसका इंग्लिश मीनिंग है काम, सी ए एल एम। इसका हिंदी अर्थ है शांत। नेक्स्ट मीनिंग है long, L O N G. English meaning है फॉर ए लॉन्ग टाइम, यानी लंबे समय तक। नेक्स्ट मीनिंग है lie awake, L I E A W A K E. इसका इंग्लिश मीनिंग है रेस्ट विदाउट स्लीपिंग, यानी जागते हुए पड़े रहना। नेक्स्ट मीनिंग है आपका sins, S I N S. English meaning है इविल डूइंग्स। हिंदी अर्थ है इसका पाप, जो गलत कार्य आप करते हैं उसको पाप कहा जाता है। नेक्स्ट मीनिंग है sick, S I C K. English meaning यहाँ पर है इसका fed up, F E D U P. Hindi अर्थ है इसका ऊबा हुआ, यानी बोरिंग इसको बोल सकते हैं, अरुचिकर या अनइंटरेस्टेड। नेक्स्ट है demented, D E M E N T E D. English meaning है इसका having a mental illness. Hindi अर्थ है पागल। नेक्स्ट मीनिंग है mania, M A N I A. English अर्थ है madness, M A D N E double S. Hindi अर्थ है इसका पागलपन। नेक्स्ट मीनिंग है owning, O W N I N G. English meaning है इसका possessing, P O double S E double S I N G. Hindi अर्थ है इसका स्वामी बनना या मालिक बनना। नेक्स्ट मीनिंग है kneels, K N double E L S.
English meaning है इसका रेस्ट्स ऑन नीज। हिंदी अर्थ है घुटने टेकता है, यानी हार मान लेता है, पराजित हो जाता है। नेक्स्ट मीनिंग है respectable, R E S P E C T A B L E. English meaning है इसका that deserves respect, जिसको हिंदी अर्थ में हम कहते हैं आदरणीय या सम्माननीय। नेक्स्ट मीनिंग है evince, E V I N C E. English meaning है शो क्लियरली। हिंदी अर्थ है इसका दिखाना, स्पष्ट रूप से दिखाना। नेक्स्ट मीनिंग है plainly, P L A I N L Y. English meaning है इसका clearly, C L E A R L Y. Hindi अर्थ है स्पष्टतया या स्पष्ट रूप से। नेक्स्ट मीनिंग है possession, P O double S E double S I O N. English meaning है ownership, O W N E R S H I P. Hindi अर्थ है इसका अधिकार। नेक्स्ट मीनिंग है huge, H U G E. English meaning है ग्रेट इन डिग्री। हिंदी अर्थ है इसका बहुत। एंड लास्ट मीनिंग है drop, D R O P. English meaning इसका टू लेट फॉल। हिंदी अर्थ है इसका गिरने देना। प्रिय विद्यार्थियों, इस चैप्टर के central idea, long answer, short answer, stanza और स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर्स देखने के लिए मेरी नेक्स्ट वीडियोज अवश्य देखिए। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और खुश रहिए। Thank you very much.